आज से कुछ साल पहले दो बुद्धिष्ट मौंग जीने हिंदी में बद भिख्षुक या बद सन्नासी कहता है वो एक यात्रा पर निकले हुए थे इन में से एक मौंग काफी ज़्यादा सिनियर थे जबकि दूसरे मौंग ने कुछ साल पहले ही एक बुद्ध भिख्षुक की तरह अपनी जीबन जीना शुरू किया था अपनी यात्रा के दौरान ये दोनों मौंग एक नदी के किनारे पहुचे बो नदी ज़्यादा गहरी तो नहीं थी पर उस नदी का पानी बहुत ज़्यादा तेज गती से बैह रहा था उस नदी के किनारे एक औराद भी बो औरत बार बार नदी पार करने की कोशिश्ट कर रही थी पर बहे जाने की घबरहट के बज़े से बो नदी पार नहीं कर पा रही थी पर इधर जुनियर बुद्धिष्ट मौंग ने बिना कही और ध्यान दिये एक ही बार में ये नदी पार कर ली और नदी के दूसरे कि मौंग को धन्यवत किया और वो अपने रास्ते चली गई और फिर दोनों बुद्ध भिक्षुकों ने भी बहुत से अपने आगे के यात्रा जारी रखी अपनी यात्रा के कुछ आगे बढ़ते ही सिनियर मौंग को दिखने लगा कि जुनियर मौंग किसी बात को लेकर बहुत चिंतित थे उन्होंने फिर जुनियर मौंग से उनकी चिंता की कारण पूछा वो जुनियर मौंग ने उन्हें बताया कि आखिर आप किसी ओरत को कैसे सु सकते हो जबकि आपको पता है कि ऐसा करना हमारे नियोम के सक्थ खिलाफ है तो सिनियर मौंग ने मुस्कुराते कि मैंने तो बहुत समय पहले ही उस औरत को नोदी के किनारे छोड़ दिया है पर तुम क्यों उस औरत को अभी तक उठाये चल रहे हो दोस्तों उस सिनियर मौंग ने एक रूल तो तो तोरा पर एक आच्छे रिजन के लिए जिसके बाद उन्होंने उस औरत के बारे में सोचा भी नहीं जबकि जूनियर मौंग ने उस औरत को छुआ तो नहीं पर उस औरत के बिचार को अपने साथ लेकर चलते रहें बैसे ही लाइफ में हम कई बार जाने अंजाने में कई रूल ब्रेक करते हैं कभी किसे आच्छे रिजन के साथ तो कभी कुछ गल्ती होई ही जाती ह पर जरूरी ये हैं कि हम अपने पास्ट को सिर्फ एक लेसन की तरह ले और उसे पूरी तरह लेट्स गो करना सिखें ताकि हमारा पुरा ध्यान हमारे आज पर हो और हम अपने आने बले काल को कुछ बहतर बना सकें आपने पास्ट को लेसकर करें और आपने आज को जीए उम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में